Hello friends and welcome back to my channel. आज मैं आपको कुछ Amazing Kitchen tips बताऊंगी जिसे अगर आप डेली फॉलो करते हैं तो आपका वक्त भी बचेगा और साथ ही में आपका काम भी बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा। फ्रेंड्स, ये जो किचन टिप्स है बहुत ही आसान होते हैं, छोटे-छोटे होते हैं बट बहुत ज़्यादा हेल्पफुल। पसंद आए वीडियो तो लाइक कर दीजिएगा और हो सके तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली को शेयर करिएगा, सब्सक्राइब कीजिए घंटे के साथ। तो चलिए देर नहीं करते हैं, फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते हैं। चलिए फ्रेंड्स, टिप नंबर वन देख लेते हैं। तो मार्बल के फ्लोर को कैसे साफ करें या मार्बल का अगर आपके पास किचन प्लेटफॉर्म है उसे कैसे साफ करें, इसके लिए बढ़िया सा आज मैं आपको टिप बताऊंगी और कैसे आपको इसको मेंटेन रखना है उसके बारे में बताऊंगी। तो ये पूरा टिप आप जरूर देखिएगा। काफी लोगों ने मुझे इसके लिए रिक्वेस्ट करी थी। तो सबसे पहली बात है कि आप कभी भी मार्बल पे विनेगर ना लगाएं, कभी भी विनेगर ना लगाएं। और दूसरी बात कि उसे स्क्रैच फ्री रखें। तो इसके ऊपर कभी आप कटिंग वगैरह नहीं करिएगा। जैसे मेरा तो ग्रेनाइट का है बट मार्बल का हो तो कभी उसके ऊपर इस तरह से स्क्रैच नहीं करेगा, कुछ भी चीज आप स्क्रैच नहीं करेगा क्योंकि उसके अंदर फिर मैल बैठ जाता है। और तीसरी चीज कि कुछ भी अगर गिरा हो तो आप इमीडिएटली उसे साफ कर दे, चाहे वो हल्दी हो या कोई ऑयल हो, क्योंकि उसके स्टेन्स मार्बल पे बहुत जल्दी लग जाते हैं। मेरा तो ये ग्रेनाइट का है बट फिर भी बहुत ज्यादा रिक्वेस्ट थी, इसलिए मैं आपके लिए टिप शेयर कर रही हूँ। फ्रेंड्स, बहुत ही आसान तरीके से बताऊंगी। उसके लिए आपको इस तरह का स्कॉच ब्राइट का मैंने स्क्रबर ले लिया है, ज्यादा हार्ड नहीं होता। और टूथपेस्ट ले लीजिए, डेफिनेटली आपके घर पे होगा। और आपको इस तरह से इसको अप्लाई कर लेना है। ये देखिए, जहां पे भी दाग हो या आपको पूरे प्लेटफॉर्म की सफाई करनी हो तो आप इस तरह से टूथपेस्ट ले लीजिए, थोड़ा सा पानी ऐड कर लीजिए और हल्के हाथों से करना है, बहुत ज्यादा रब नहीं करना है। दो तीन बातों का आप जरूर ध्यान रखें। इस तरह से आप स्पंज से करेंगे, बहुत ही अच्छा ये स्पंज होता है फ्रेंड्स। तो जहां पे भी मैल भरा हो वहां आप इस तरह से कर दे। इस तरह से अप्लाई करके आप एटलीस्ट पांच से दस मिनट लगे रहने दे। बहुत ज्यादा अगर पीलापन वगैरह है तो आप पंद्रह से बीस मिनट रखें। तो देखिए दस मिनट हो चुके हैं। फिर मैं इस तरह से वाइप से ही इसे इस तरह वाइप कर लूंगी। इस तरह से आप कपड़े से भी कर सकते हैं, टिश्यू पेपर से भी कर सकते हैं। और फिर एक गीला वाइप लेके फिर से मैं इसे साफ कर दूंगी। इस तरह से आपको मार्बल साफ करना है फ्रेंड्स। ये ग्रेनाइट है बट रिक्वेस्ट थी इसलिए बार बार बोल रही हूँ, इसलिए मैंने ये शेयर किया है आपसे। एकदम अच्छी तरह से शेयर होता है, जरूर आप ट्राई करिए और बातों का ध्यान रखें, आपका मार्बल हमेशा चमचमाता रहेगा। चलिए फ्रेंड्स, अगली टिप देख लेते हैं। तो जैसे कि मैंने आपको पहले बहुत सारे टिप में बताया है कि इडली का कुकर या ढोकले का कुकर अगर आपका एल्यूमिनियम का है तो उसके अंदर आप लेमन डालें या इमली डालें। तो वो वाला जो इमली है या लेमन है आप यूज़ कर सकते हैं। यहाँ मैं आपको वीडियो के लिए स्पेशली एक छोटा इमली का टुकड़ा लेके बता रही हूँ, इससे आप क्या क्लीन कर सकते हैं। बट वो जो आपने पानी में डाला होगा वो आप रीयूज़ कर सकते हैं, तो बहुत ही बेस्ट आइडिया है। मैं यहाँ ये फ्रेश इमली ले रही हूँ और आपको मैं बताऊंगी कि आप कैसे आपकी घर की सफाई कर सकते हैं, वो भी ये छोटे टुकड़े इमली से। तो आप क्या कर सकते हैं फ्रेंड्स, जो पानी के यहाँ वाटर स्टेन्स लगे होते हैं या स्टील के नल पे या इस तरह के कॉपर या पीतल के बर्तन पे स्टेन्स होते हैं या उसे सफाई करने के लिए भी आप इमली यूज़ कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, इस तरह से इसे थोड़ा सा वेट कर लेना है पानी से और इमली से घिस लेना है। जब आप वो बॉईल वाला इमली लेंगे ना, जिसमें हमने कुकर में डाला है वो, तो वो एकदम सॉफ्ट ऑलरेडी होगी, तो फिर आप उसका रिजल्ट और अच्छा आता है। तो इस तरह से आपको इसको अप्लाई करके एटलीस्ट 15 से 20 मिनट या एक घंटे तक आप इसको साइड में रख दें और ज़्यादा गंदा है तभी एक घंटा रखें और फिर इसे आप नल के ऊपर और जहां आपके वाटर स्टेन है बाथरूम में भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से आप वो इमली का रीयूज़ कर सकते हैं या लेमन का रीयूज़ कर सकते हैं। कभी भी स्टील के जो आपके नल है या स्टील का सिंक है उसके ऊपर कभी भी आप हार्पिक वगैरह ना यूज़ करें, उससे वो काला पड़ जाता है फ्रेंड। तो हमेशा इस तरह की नेचुरल चीज़ें यूज़ करें। इसे अप्लाई करने के बाद एक घंटा रुक जाए आप। एक घंटे बाद आपको क्या करना है, इसको अच्छी तरह से स्क्रबर की हेल्प से इसे घिस लेना है एक बार। वैसे ही ये चमक जाता है बट फिर भी थोड़ा मैल इधर उधर फंसा हो तो स्क्रबर की हेल्प से। तो स्क्रबर भी आपको सिंक का अलग रखना है और बर्तन धोने का अलग रखना है फ्रेंड्स। जो मेरा पुराना बर्तन धोने का स्क्रबर होता है उसको मैं सिंक के लिए यूज कर लेती हूँ और बर्तन के लिए फिर नया स्क्रबर ले लेती हूँ। इस तरह से मैं करती हूँ। ऐसे एरियाज के यहाँ आप क्या कर सकते हैं, टूथब्रश का यूज कर सकते हैं। इस तरह से जहाँ टाइल्स के दो हिस्से जुड़ते हैं वहां वो लाइन की यहाँ पे भी आप टूथब्रश का यूज कर ले इस तरह से और इसे पानी के साथ इसे वॉश कर ले। इमीडिएट इसका रिजल्ट मिलता है और वेस्ट कुछ नहीं जाता। ये जो टिप है फ्रेंड्स, ये संग्राम ऐसे जी ने दिया है, बहुत ही वंडरफुल टिप है। मुझे पता थी ये टिप बट मैंने शेयर नहीं करी थी, पर संग्राम जी ने मुझे सबसे पहले कहा है तो मैं उनका नाम ज़रूर लूंगी। बहुत ही वंडरफुल टिप है और इससे मंदिर के बर्तन या कॉपर पीतल जो भी आपके पास है वो भी इससे साफ कर सकते हैं। तो यहाँ मैं स्क्रबर ले लूंगी फिर से और इसे भी एक बार घिस लूंगी। ये देखिए एकदम चमक जाता है, कोई आपको इसमें मेहनत करने की जरूरत नहीं है। और फिर आप इसे नॉर्मली वॉश कर ले। तो इमली के दो यूज आप कर सकते हैं, लेमन के दो यूज कर सकते हैं। जो कुकर में डाला है कालापन ना हो उसके लिए वो चीज आप बाद में आपके नल और इस तरह के पूजा के बर्तन साफ कर सकते हैं। कैसी लगी आपको ये टिप जरूर कमेंट करके मुझे बताइएगा।
चलिए फ्रेंड्स, अगली टिप देख लेते हैं। तो ये टिप मेरी मम्मी ने मुझे दिया था। जब भी आपकी कोई ग्रेवी वाली सब्ज़ी बच जाए, जैसे ये मेरा पनीर मसाला है तो पनीर अभी एक दो टुकड़े ही रह चुके हैं और ग्रेवी ही ज़्यादा रही है, तो इसको रीयूज़ कैसे करें, इसका ये एक बहुत ही बढ़िया सा टिप है, मेरी मम्मी ने दिया था। कोई भी ग्रेवी हो या अंदर आलू हो तो आप इस तरह से उसे स्मैश कर लें और फिर इसके अंदर कुछ मसाला डालेंगे, जैसे कि हल्दी है, नमक है, लाल मिर्च पाउडर है, धनिया जीरा पाउडर है और मैं चाट मसाला भी डालूँगी एक चम्मच और फिर आप गेहूँ का आटा डाल दें। जी हाँ फ्रेंड्स, गेहूँ का आटा डाल दें इस तरह से और इसका एक आटा बना दें, एक डो बना दें, जैसे आप रोटी का डो बनाते हैं ना, उसी तरह से इसको बना देना है। इससे क्या होता है, बच्चा अगर नहीं खा रहा है कोई सब्ज़ी तभी भी आप ये वाली ट्रिक ट्राई कर सकते हैं और बच्चों को दे सकते हैं। सब्जी के सारे गुण भी आ जाते हैं, साथ ही में उनको पता भी नहीं चलता, उनको पराठा बहुत ज़्यादा पसंद होता है बच्चों को। तो इस तरह से आप आटा डाल के गूंथ लें, थोड़ा सा पानी ऐड करें अगर आपको ज़रूरत लगे तो, नहीं लगे तो कोई बात नहीं, सिर्फ ग्रेवी के अंदर ही आप आटा डाल के बांध सकते हैं। मैंने थोड़ा आटा ज़्यादा हो गया है इसलिए मुझे पानी डालना पड़ा है। आप चाहे तो इसमें थोड़ा शुगर भी डाल सकते हैं ताकि बच्चों को थोड़ा अच्छा लगे, बट मैंने यहाँ नहीं डाला है। फिर ऑयल डाल के मैं इस तरह से अच्छी तरह से डो बना दूंगी, एकदम स्मूथ इसका हो जाना चाहिए। ये देखिए, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं, जैसे रोटी का बनाते हैं उसी तरह। 10 से 15 मिनट के लिए मैं ढक के इसको रख लूंगी। 10 से 15 मिनट बाद फिर से एक बार हम इस तरह से इसको कर लेंगे, मसल लेंगे और फिर चलिए पराठा बेल लेती हूँ मैं। आपको जैसे पसंद है उस हिसाब से पराठा बना सकते हैं। किसी कई लोगों को मोटे पराठे बनाते हैं, हम मैं गुजराती हूँ तो मैं थोड़ा पतले पराठे बनाती हूँ। तो इस तरह से मैंने यहाँ बेल लिया है फ्रेंड्स, ये देखिए, और तवे पे इसको डाल देंगे। बहुत ही टेस्टी ये लगता है फ्रेंड्स। और कोई भी ग्रेवी बची हो, ज़रूर नहीं कि पनीर की, कोई भी ग्रेवी, मटर पनीर बना रहे हैं, आलू की है या बैंगन की कोई ग्रेवी बची हुई है, तो आप इस तरह से पराठे बना सकते हैं और सुबह के नाश्ते में खा सकते हैं या 4 बजे के नाश्ते में भी खा सकते हैं। तो इस तरह से ऑयल या घी जो भी आप प्रेफर करते हो सेकने के लिए वो लगा दे दोनों साइड अच्छी तरह से और इसे सेक लें इस तरह से। बहुत ही इजी और फटाफट बन जाता है, साथ ही में जो ग्रेवी का यूज़ है वो भी हो जाता है। तो इस तरह से आप पराठे बना दें। तो मैं आज मेरी मम्मी को thank you बोलना चाहती हूँ ये वंडरफुल टिप के लिए। तो ये देखिए मेरे पराठे बन चुके हैं। इसी तरह से आप बनाइए और आप अगली बार ग्रेवी को फेंकने से पहले एक बार ये टिप ज़रूर ट्राई करिए। ट्राई करते हैं तो कमेंट करने वापस ज़रूर आएगा। कैसी लगी टिप कमेंट करें। चलिए फ्रेंड्स अगली टिप देख लेते हैं। तो बहुत ही छोटी सी है बट बड़े काम की सेलो टेप को लेकर है फ्रेंड्स। कई बार लोग बताते हैं कि सेलो टेप पे सेफ्टी पिन लगा दो ताकि उसके एंड्स ना घूमे, या आप कोई पिन लगा दो या कुछ ऐसी चीज़ लगा दो जिससे वो निकले नहीं। वो सब करने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसके एंड्स ना घूमे उसके लिए बहुत ही ये छोटी सी टिप है बट बड़ी useful. आपको क्या करना है, सेलो टेप का जो एंड है आप यूज़ करने के बाद उसको इस तरह से फोल्ड कर दें, चाहे कॉर्नर फोल्ड कर दे या पूरा टेप फोल्ड कर दे, आप जैसे मैंने वीडियो में बताया उस तरह से कर ले। यूज़ करने के बाद आप तुरंत ही उसको फोल्ड करके फिर आप इसको रख दे। कभी भी आपके सेलो टेप की एंड्स घूमेंगी नहीं, हमेशा इस तरह से रहेगी, कोई पिन वगैरह की यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। तो हड़बड़ी में ये ऐसा हो जाता है, तो ये वाली टिप आप ज़रूर फॉलो करिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा। तो फ्रेंड्स, कैसे लगे आपको आज के Amazing Kitchen tips, थे कि नहीं ये useful, उसके लिए ज़रूर मुझे कमेंट करिएगा। अगर आप ट्राई करते हैं आप कोई भी किचन टिप्स मेरा वीडियो देख के, तो आके वापस फीडबैक भी ज़रूर दीजिएगा। और इनमें से आपको कौन से किचन टिप्स सबसे ज़्यादा पसंद आई उसके लिए भी मुझे ज़रूर कमेंट करिएगा। तब तक के लिए फ्रेंड्स लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। Till then take care, bye bye.